पानी के लिए हाहाकार, आंदोलन करने जा रहे वार्डवासियों के जलदाय विभाग आने की सूचना पर वार्डवासी के जलदाय विभाग आने से पहले ही जलदाय विभाग के अधिकारी पहुंचे, वार्डवासियों के बीच जानी समस्या। पेयजल समस्या को लेकर हाहाकार मचा हुआ है। ताजा मामला चिड़ावा नगरपालिका क्षेत्र के वार्ड नंबर 9 का है, जहां मलसिसरिया फार्म हाउस के पास वार्डवासी पिछले 3 माह से पीने के पानी के लिए तरस रहे हैं। हालात ये है कि यहां के वार्डवासियों को टैंकरों से पानी मंगवाना पड़ रहा है। इसी के विरोध में आज वार्डवासी वार्ड के शिव मंदिर में जमा हुए और जलदाय विभाग का घेराव करने के लिए रूपरेखा तैयार की। इसी की सूचना जब जलदाय विभाग के अधिकारियों को मिली तो जलदाय विभाग के सहायक अभियंता रजत खुद ही वार्डवासियों के बीच पहुंच गए और उनकी समस्याओं को सुना और सोमवार तक समाधान करने की बात कही। इसके बाद वार्डवासी शांत हो गए। वार्डवासियों का आरोप है कि इस समस्या को लेकर वे जिला कलेक्टर से लेकर एसडीएम तक और जलदाय विभाग को कई बार शिकायत कर चुके हैं। वहीं स्थानीय विधायक को भी इस समस्या के बारे में अवगत करवाया जा चुका है, लेकिन समस्या का समाधान नहीं हो पाया है। वार्डवासियों का कहना है कि ट्यूबवेल का पानी सूख गया है। वहीं जलदाय विभाग का कहना है कि इस संबंध में प्रस्ताव बनाकर भेजा जा रहा है। भाजपा जिला महामंत्री राजेश दहिया की अगुवाई में हुए प्रदर्शन के दौरान दहिया ने कहा कि समाधान नहीं होने पर बड़ा आंदोलन किया जाएगा। इस समस्या को लेकर हर संभव संघर्ष किया जाएगा। इस दौरान पार्षद मदन डारा, भाजपा नगर मंडल अध्यक्ष बाबूलाल वर्मा, विजेंद्र कुमार, बैंक मैनेजर बेनी प्रसाद, सोनू शर्मा, हजारीलाल योगी, नीरज कुमावत, नरेश सैनी, मोनू योगी, घनश्याम समेत बड़ी संख्या में महिला व पुरुष मौजूद रहे।
4 महीना होगा हमारे पानी परेशानी है, हमारे पानी नहीं आ रहा है। कुछ को ऐसे जुड़वाया था तब भी हमारे पानी नहीं, कुछ घरों के अंदर पानी आया, कुछ घरों में नहीं आया। तो हम बहुत परेशान है। हमारी कृपा करके धन्यवाद करें कि हमारे घर पानी आ जाए। हम पानी ला ला के थक गए हैं।
सोमवार तक कार्रवाई नहीं की आगे क्या करेंगे?
सोमवार तक कार्रवाई नहीं की गई तो हम सोमवार को वाटर बॉक्स के अंदर जाएंगे सभी और गड़ा ले लेके आएंगे। और आप गड्ढा फोड़ के आएंगे, वो ऑफिस में वहाँ तोड़ फोड़ होगी, ठीक नहीं है तो आप हमारा कार्य पहले ही कर दिया जाए।
आज क्या आश्वासन मिला आपको?
हाँ, आज शाम को बोल रहे हैं कि भाई शाम को बन जाएगा, लेकिन शाम को नहीं बनेगा तो हम कल हो जाएगा, नहीं सोमवार को हम आएंगे वहाँ।
क्या नाम है आपका?
मनोज देव।
मामला क्या है?
ये वार्ड नंबर 9 का मामला है और पूरे 5 महीने से वार्ड के निवासी परेशान हैं। पानी की बूंद तक नहीं आ रही है, ना कोई अधिकारी सुन रहा है, ना यहाँ का स्थानीय विधायक जी सुन रहे हैं और पानी का समाधान इनका नहीं हो रहा है। आखिरकार महिलाएं सामने बैठी हैं, घरों से निकल करके आंदोलन करने के लिए तैयार हैं।
जीएन साहब यहाँ पे पधारे हैं, इन्होंने सोमवार तक का समय दिया है। पीडब्ल्यूडी विभाग ने रोड बनाई, नीचे से पाइपलाइन छोड़ी नहीं। अब पाइप का जो कनेक्शन लेने के लिए, इधर पानी पहुंचाने के लिए बीच में रोड आ गई पीडब्ल्यूडी की। अब पीडब्ल्यूडी ने बोला है कि समाधान कर रहे हैं, सोमवार तक समाधान करते हैं तो अच्छा है, नहीं तो फिर दूसरा कोई तरीका अपनाएंगे। पानी के लिए हम लड़ाई लड़ेंगे, हमारा हक है, पानी हम लेके रहेंगे, इसमें कोई संदेह नहीं है। सोमवार तक ये आसानी से यदि पानी उपलब्ध करवा देते हैं बहुत अच्छी बात है, नहीं तो दूसरे तरीके अपनाने के लिए हम लोग तैयार हैं। बहुत धन्यवाद।
जो चिड़ावा के अंदर वार्ड नंबर 9 है, मलसीसरिया फार्म हाउस से रिलेटेड जो ट्यूबवेल सूख गया था उसके लिए लोग इकट्ठा हुए थे और पता चला कि लोग विभाग में आ रहे हैं, तो मैं सोचा उनको परेशान ना होना पड़े, इसलिए हम यहाँ पे खुद स्वयं पहुँच के इनकी समस्या को सुना जाए उसके लिए यहाँ पे पहुँचा, उन लोगों की समस्या को जाना। तो एक रोड क्रॉसिंग के जरिए अपने को पाइपलाइन को कनेक्ट करना है जो पीडब्ल्यूडी की रोड है। तो एसडीएम साहब से भी परमिशन की बात करी गई है, उनके एक्शन साहब से भी अपनी हुई है, पीडब्ल्यूडी के अपने विभाग के भी जल्दी से जल्दी कोशिश है कि आज ही कार्रवाई करवा के लाइन को जुड़वा दिया जाएगा और उनको समस्या का समाधान दिया जाएगा। दूसरी इनके थी ट्यूबवेल का, जो ट्यूबवेल का प्रस्ताव है वो बना के चीफ ऑफिस में भेजा गया है, तो मलसीसरिया फार्म हाउस के नियर जो ड्राई हो गया उसकी एवज में है, तो वो भी कोशिश है कि जल्दी पास हो जाए तो इनको डबल फ़ायदा मिल सके और लोगों के और भी एरिया में पानी पहुंच सके।
सब वार्डवासियों का कहना है तो इस।
अभी मेरे को ज्वाइन करे काफ़ी कम टाइम हुआ है, 1.5-2 महीने से पता चला है। तो मैंने सबसे पहले तो प्रस्ताव को गो थ्रू किया कि वो किस लेवल पे है, नई रेट हुई थी उसके अकॉर्डिंग दोबारा नया भेजा गया। और दूसरा इनके जो पाइपलाइन क्रॉसिंग की समस्या आ रही थी पीडब्ल्यूडी से, तो ये कलेक्टर साहब के पास भी गए थे, तो उनसे भी एसडीएम साहब से बात करके आज समस्या का निस्तारण हो जाना चाहिए।
माइनिंग व्यापारी पर हमले के 8 आरोपी बदमाश गिरफ्तार। झुंझुनू कोतवाली पुलिस ने माइनिंग व्यापारी पर हुए जानलेवा हमले के मामले में 8 बदमाशों को राउंड अप किया है। पुलिस ने बदमाशों से घटना के दौरान काम में ली गई कैंपर गाड़ी को भी जब्त किया है। आरोपियों को अलग अलग जगह दबिश देकर पकड़ा गया है। कोतवाली थाना इंचार्ज कृष्ण राज जांगिड़ ने बताया कि घटना में शामिल अन्य बदमाशों को पकड़ने के लिए टीम बनाकर दबिश दी जा रही है। पुलिस को शक है कि 2 दिन पहले ही मोडा पहाड़ स्थित बाबा मस्त राम आश्रम की सीढ़ियों के पास बाइक व स्कूटी में तोड़फोड़ में भी ये आरोपी शामिल रहे होंगे। फिलहाल आरोपियों से पूछताछ की जा रही है। आरोपियों ने हमला किन कारणों से किया ये अभी तक खुलासा नहीं किया है। सभी आरोपियों की गिरफ्तारी के बाद हमले के कारणों का पता लगाया जा रहा है। माइनिंग व्यापारी जयप्रकाश गावड़िया पर लाठी सरियों से हमला किया गया था, उसके बाद मौके से फरार हो गए थे। ग्रामीणों की मदद से घायल को झुंझुनू के निजी अस्पताल में भर्ती करवाया गया था।
जहां से हालत गंभीर होने पर जयपुर रेफर किया गया था। फिलहाल पीड़ित का इलाज जयपुर में चल रहा है। हालत गंभीर बनी हुई है। बदमाशों ने जिस पर हमला किया था वह माइनिंग व्यापारी है। कुछ दिन पहले ही रॉयल्टी वसूली को लेकर मोडा पहाड़ में डंपर चालक व माइनिंग व्यापारियों में बड़ा विवाद हुआ था। एक दर्जन से अधिक बाइक स्कूटी में तोड़फोड़ की गई थी। कुछ लोग घायल भी हुए थे। इसके बाद से ये विवाद चल रहा है और विवाद बढ़ता जा रहा था। पुलिस व्यापारी पर हमले के पीछे यही कारण मान रही है। सभी आरोपियों की गिरफ्तारी के बाद पूरे मामले का खुलासा किया जाएगा। अफरा तफरी, 3 झोपड़े और 2 एसी व एक बाइक जलकर राख। Jhunjhunu में एक होटल में आग लग गई। अचानक आग की लपटें देखकर होटल में अफरा तफरी मच गई। आग से 3 झोपड़े, 2 एसी व एक मोटरसाइकिल, पंखा जलकर राख हो गए। घटना शहर के गुड्डा रोड पर स्थित मून राइज होटल की है। आग की सूचना पर फायर ब्रिगेड भी मौके पर पहुंची। जब तक फायर ब्रिगेड मौके पर पहुंची तब तक बहुत कुछ जलकर राख हो चुका था। आग किन कारणों से लगी है ये अभी पता नहीं लग पाया है। मणिपुर हिंसा का मामला, Jhunjhunu में सड़कों पर उतरे जनवादी संगठन। मणिपुर में हो रही घटना को लेकर वामपंथी व जनवादी संगठनों ने कलेक्ट्रेट पर विरोध प्रदर्शन किया है। गृह मंत्री व मणिपुर के मुख्यमंत्री का पुतला फूंककर आक्रोश जताते हुए जमकर नारेबाजी की गई है। साथ ही गृह मंत्री व मणिपुर के मुख्यमंत्री से इस्तीफे की मांग की गई है। इससे पहले कार्यकर्ताओं की ओर से शहीद स्मारक पार्क से रैली निकाली गई। इसके बाद कलेक्ट्रेट पर पहुंचकर जमकर विरोध प्रदर्शन किया गया। रामचंद्र कुल्हरी ने बताया कि मणिपुर में सरेआम भीड़ कानून को हाथ में लेकर नरसंहार कर रही है। सैकड़ों लोगों की बेरहमी से मौत हो चुकी है। महिलाओं के साथ बर्बरता की जा रही है।
मणिपुर में जो सुनियोजित जनसंहार हो रहा है और संघ की प्रयोगशाला जो बनाई जा रही है सिर्फ अपने राजनीतिक मकसद के लिए, और वहाँ महिलाओं की सरेआम इज्जत लूटी जा रही है, उनको नंगा किया जा रहा है, घसीटा जा रहा है। ऐसी स्थिति में पूरे देश भर में उसके खिलाफ में जो भी जनवादी ताकतें हैं, वामपंथी ताकतें हैं, वो सड़कों पर आ रही हैं, विरोध प्रदर्शन कर रही हैं। और हम यहाँ मुख्यमंत्री मणिपुर और गृह मंत्री भारत सरकार का पुतला दहन किया अभी। और हम बता देना चाहते हैं भारत सरकार को, असम के सरकार को तुरंत बर्खास्त करे, वो उसका मणिपुर की सरकार को तुरंत बर्खास्त करे और जो दोषी हैं उनको कानून के दायरे में ला करके उनको फांसी दी जाए, अपराधियों को फांसी दी जाए। इसी मांग को लेकर के हमने ये विरोध प्रदर्शन किया है और राष्ट्रपति के नाम हम ज्ञापन देने जा रहे हैं। उसमें मुख्यमंत्री को बर्खास्त करने की मांग है, मणिपुर के मुख्यमंत्री बीरेन को।
और गृह मंत्री को इस्तीफा देना चाहिए।
सूरजगढ़ शहर के अनाज मंडी स्थित मित्तल भवन में चल रही श्रीमद् भागवत कथा के दूसरे दिन आचार्य पंडित मुकेश पुजारी ने भक्त ध्रुव की कथा सुनाई। भक्ति कर प्राप्त किया जा सकता है। ध्रुव ने बचपन से ही भगवान को सच्चे मन से माना, जिसकी भक्ति से प्रसन्न होकर उसको दर्शन दिए। उन्होंने कहा कि दुनिया में 84 लाख प्रकार की योनियां हैं, जीव इनमें भटकता फिरता है। इससे मुक्त होने का एकमात्र मार्ग भगवान का चिंतन और मनन है। इस मौके पर संतोष, कैलाश, पवन, महेश मित्तल, रोबिन, राहुल, तरुण, हितेश, नितेश सहित काफी संख्या में महिला श्रद्धालु और पुरुष मौजूद रहे। कथा के दौरान भगवान शिव, विष्णु भगवान, ध्रुव की मनमोहक झांकी सजाई गई, जिसने सभी का मन मोह लिया। नहीं सहेगा राजस्थान अभियान की मंडेला ग्रामीण मंडल में हुई शुरुआत। भारतीय जनता पार्टी राजस्थान द्वारा चलाए जा रहे प्रदेशव्यापी आंदोलन नहीं सहेगा राजस्थान अभियान को लेकर आज मंडेला ग्रामीण मंडल के मंडेला के मुख्य बाजार में मंडल अध्यक्ष ओम प्रकाश सोनी की अगुवाई में राजस्थान सरकार के विफल कार्ड व्यापारियों को वितरित कर आने वाले चुनाव में इस कांग्रेस सरकार को उखाड़ फेंकने का संकल्प दिलाया गया। 27 जुलाई को देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सीकर आगमन को लेकर भी व्यापारी साथियों व आमजन से संपर्क कर 27 जुलाई को सीकर में होने वाली आम सभा में अधिक से अधिक लोगों के पहुंचने की अपील की गई है। इस मौके पर मंडल अध्यक्ष ओम प्रकाश सोनी, जयपाल सिंह निर्वाण, संजय चौधरी, अनिल दर्जी, दीपचंद सेन, रणजीत सिंह आदि भाजपा कार्यकर्ता मौजूद रहे। आप में है हुनर तो सरकार दे रही है आपको हुनर दिखाने का मंच। राजस्थान युवा बोर्ड, युवा मामले व खेल विभाग राजस्थान सरकार द्वारा राज्य की लुप्त और दुर्लभ लोक कला और संस्कृति के संरक्षण और प्रोत्साहन हेतु राजस्थान युवा महोत्सव का आयोजन चिड़ावा ब्लॉक में उपखंड स्तर पर 28 जुलाई को राजकला राजकीय बालिका उच्च माध्यमिक विद्यालय में किया जा रहा है। इस एक दिवसीय आयोजन की शुरुआत सुबह 9 बजे से होगी, जिसका शुभारंभ पिलानी विधायक जेपी चंदेलिया करेंगे।
महोत्सव एक दिवसीय कार्यक्रम है और ये अपने ब्लॉक के अंदर राजकला बालिका उच्च माध्यमिक विद्यालय चिड़ावा में 28 जुलाई को मनाया जाएगा। प्रातः 9 बजे उद्घाटन होगा। इसका उद्घाटन माननीय विधायक महोदय द्वारा किया जाएगा। इसके अंदर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन बच्चों का हो रहा है, आज भी हो रहा है। इसके अंदर बच्चे जो 15 से 29 वर्ष तक के हैं वो ऑनलाइन कर सकते हैं, चाहे से वो विद्यार्थी हो चाहे से वो सामान्य नागरिक हो। यह कलाकारों को प्रोत्साहन करने के लिए राज्य सरकार द्वारा एक बहुत ही अच्छी स्कीम है। इसमें जो भी भाग लेंगे कलाकार, उनको आने जाने का किराया देय है और खाना भी वहीं खिलाया जाएगा उनको। और जो भी इनको विजेता रहेगा फर्स्ट सेकंड थर्ड, उनको मोमेंटो दिया जाएगा।
शहरी ओलंपिक में लोगों का उत्साह कम, ग्रामीण स्तर पर उत्साह अधिक। शहरी ओलंपिक में लोगों का उत्साह कम नजर आ रहा है, जबकि ग्रामीण स्तर की बात करें तो उत्साह अधिक नजर आ रहा है, जो आंकड़ों में भी दिखाई दे रहा है। चिड़ावा पंचायत समिति के विकास अधिकारी रण सिंह चौधरी ने बताया कि शहरी ओलंपिक के रजिस्ट्रेशन के लिए 5000 लोगों का रजिस्ट्रेशन का टारगेट है, जबकि 4523 लोगों ने ही रजिस्ट्रेशन करवाया है, जो प्रतिशत में अगर उसकी बात की जाए तो 90% है। जबकि ग्रामीण स्तर की बात करें तो ग्रामीण ओलंपिक को लेकर काफी उत्साह देखा जा रहा है। ग्रामीण स्तर पर 100% यानी कि 100% से भी अधिक रजिस्ट्रेशन हुए हैं। करीब 107 या फिर 108% टारगेट को हासिल कर लिया गया है। ग्रामीण स्तर पर 15,000 लोगों के रजिस्ट्रेशन का टारगेट है, जबकि रजिस्ट्रेशन की बात करें तो 15,000 से अधिक यानी कि 16,098 लोगों ने रजिस्ट्रेशन करवा चुके हैं। संभावित है कि 5 अगस्त को शहरी व ग्रामीण ओलंपिक की शुरुआत होगी। शहरी व ग्रामीण ओलंपिक के लिए जारी है रजिस्ट्रेशन। अभी तक 20,623 लोगों ने किया रजिस्ट्रेशन। शहरी व ग्रामीण ओलंपिक के लिए रजिस्ट्रेशन जारी है। चिड़ावा ब्लॉक की बात करें तो अभी तक कुल 20,623 लोगों ने रजिस्ट्रेशन किया है। चिड़ावा पंचायत समिति के विकास अधिकारी रण सिंह चौधरी ने बताया कि शहरी ओलंपिक के लिए 4,523 लोगों ने रजिस्ट्रेशन किया है, जबकि ग्रामीण ओलंपिक के लिए 16,098 लोगों ने रजिस्ट्रेशन करवाया है। सर, ग्रामीण और जो शहरी ओलंपिक उसके रजिस्ट्रेशन चल रहे हैं, अभी तक कितने रजिस्ट्रेशन हुए हैं और संभावित जो प्रस्तावित डेट है उस प्रतियोगिता की वो कब की है?
इसमें अभी जो युवा मामले और खेल विभाग है, इन्होंने एक आदेश जारी कर 18 जुलाई को रजिस्ट्रेशन की अवधि बढ़ा दी है, लेकिन अभी तक शहरी क्षेत्र में 5000 का लक्ष्य था, उसके विरुद्ध 4523 खिलाड़ियों का रजिस्ट्रेशन हो चुका है। वहीं ग्रामीण क्षेत्र में 15,000 का लक्ष्य था, जिसके विरुद्ध 16,098 खिलाड़ियों का रजिस्ट्रेशन अब तक हो गया है। सरकार ने इसकी तारीख बढ़ा करके अभी रजिस्ट्रेशन की जो तारीख है वो 25 जुलाई 2023 तक बढ़ा दी है रजिस्ट्रेशन करने की। यानी कि अभी ग्रामीण और शहरी दोनों जगह 25 जुलाई तक रजिस्ट्रेशन खुले हैं।